देखे सब को अपने धार्मिक अयोजन, अपने अपने धार्मिक स्थानों के अंदर ही करने चाहिए रास्तों पर बिना परशासन की इजाजत के कोई हो उसको करने से अपने आपको बचाना चाहिए किसानों को सरकार ने अनेकों बार बाचित के लिए बुलाया है प्रजाद अन्तर में जो भी मसले होते हैं वो हमेशा बाचित से हाल होते हैं लेकिन ये अन्जान कारनों से बाचित में शामिल नहीं होना चाहते हैं इनके अंदोलन के पीछे क्या राजनिती है वो तो यही जानते होंगे लेकिन ये इसका समाधान नहीं चाहते हैं मोदी जी के साथ साल के शासन में जितना विकास हुआ है वो अब से पहले जब से हिंदुस्तान अजाद हुआ है कभी देखने को नहीं मिला अब राहुल गांदी जी को नजर नहीं आता तो उसका तो कुछ नहीं किया जा सकता देखे सब को अपने धार्मिक अयोजन अपने अपने धार्मिक स्थानों के अंदर ही करने चाहिए रास्तों पर बिना परशासन की इजाजत के कोई हो उसको करने से अपने आपको बचाना चाहिए किसानों को सरकार ने अनेको बार बाचित के लिए बलाया है प्रजाद अन्तर में जो भी मसेले होते हैं वो हमेशा बाचित से हाल होते हैं लेकिन ये अन्जान कारणों से बाचित में शामिल नहीं होना चाहते हैं इनके अंदोलन के पीछे क्या राजनिती है वो तो यही जानते होंगे लेकिन ये इसका समधान नहीं चाहते हैं मोद्दी जी के साथ साल के शाषण में जितना विकास हुआ है वो अब से पहले जब से हिंदुस्तान अजाद हुआ है कभी देखने को नहीं मिला अब राहुल गांदी जी को नजर नहीं आता तो उसका तो कुछ नहीं किया जा सकता